चाट मसाले से भी ज़्यादा स्वादिष्ट chaat masala घर पर बनाएंगे इजी तरीके से, वो भी बिल्कुल सस्ते में। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज का जो masala बनेगा वो बहुत ही टेस्टी बनेगा और इतना टेस्टी बनेगा कि आप हर बार इसे बनाना चाहोगे। बिल्कुल कम इंग्रेडिएंट है और घर के ही इंग्रेडिएंट है, फालतू का सामान आपने नहीं लेके आना। और ये साल भर आप स्टोर भी करके रख सकते हैं और खाने में इतना टेस्टी लगेगा कि आप उंगलियां चाटते रह जाओगे। तो चलिए बनाते हैं आज का chaat masala घर पर इजी तरीके से। इसके लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पर हरा धनिया, इस तरीके से एक गुच्छी ले ली है मैंने। आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, यदि आप ज़्यादा मात्रा में बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा ले सकते हैं, लेकिन पहले आप थोड़ा बनाकर देखें, अगर आपको पसंद आए तो आप ज़्यादा बना सकते हैं। वैसे भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो इस तरीके से मैंने हरा धनिया ले लिया है। आपने इसके पीछे से डंठल काट लेने हैं, जो मिट्टी वाले होते हैं वो काट लीजिए, या फिर उसको बहुत अच्छे से धो लेना है आपने, अगर आप डंठल नहीं काटना चाहते। और इसमें से जो बेकार से पत्ते हैं वो निकाल दीजिए। बिल्कुल हरे साफ सुथरे पत्ते लेने हैं आपने इस तरीके से। और इनको धो लेते हैं। धोना है आपने पानी में दो से तीन बार, ताकि इसकी मिट्टी वगैरह सारी निकल जाए। और इसको किसी छलनी में डालकर रख दें ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। और अब लेते हैं पुदीना। पुदीना दोस्तों आप धनिए की जितना भी ले सकते हैं या कम भी ले सकते हैं। दो मुट्ठी मेरा पुदीना है, इसको भी अच्छे से साफ करके लेना है। यानी ज़्यादा जो टाइट वाली डंडियाँ होती हैं वो आपने नहीं लेनी है, पत्तियाँ पत्तियाँ लें आप, या फिर जो नाजुक सी डंडियाँ होती हैं इनकी वो ले सकते हैं आप। इसको भी अच्छे से धो लेना है आपने दो से तीन बार, क्योंकि पुदीने में भी मिट्टी लगी रहती है तो मिट्टी साफ करके लेना है। और धोकर आपने इसको भी छलनी में डालकर रख देना है ताकि सारा पानी इसका निचुड़ जाए। अब लेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च दोस्तों आप वैसे तो टेस्ट के अनुसार ले सकते हैं, पाँच से दस आप हरी मिर्च ले लीजिए। मैं यहाँ पर ज़्यादा ले रही हूँ क्योंकि ये ज़्यादा तीखी नहीं है, इसलिए मैं ज़्यादा मात्रा में मिर्ची ले रही हूँ और इसका बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। इसको भी आपने धोकर लेना है और धोकर इसको भी पानी निकलने के लिए इसमें से रख देना है साइड में। अब लेते हैं प्याज। प्याज आपने दो लेने हैं मीडियम साइज के और इसको रफली काट लेना है। इसको भी दोस्तों आपने धोकर लेना है। धोने के बाद दोस्तों देखिए हरा धनिया आपने इस तरह से काट लेना है। रफली काटें आप हरा धनिया, क्योंकि हमने इसको सुखाना है। इस तरह से काट कर दोस्तों आपने हरा धनिया किसी बड़े बर्तन में डाल लेना है। परात में डाल सकते हैं या कोई बड़ा ढक्कन वगैरह हो या ट्रे हो आपके घर में, उसमें डाल सकते हैं। और इसी तरह से आपने पुदीना भी काट लेना है, रफली चॉप कर लेना है और इसको भी डाल लेते हैं हरे धनिए के साथ। अब लेंगे एक ग्राइंडर जार, इसमें आपने डालना है प्याज जो हमने काटा था, इसको हमने चॉप करना है या फिर आप चाकू से बारीक बारीक काट के ले सकते हैं। और इसी जार में दोस्तों आपने मिर्ची को भी चॉप कर लेना है। दोनों को आपने धनिए वाले सामान में डाल लेना है। डालकर दोस्तों आपने एक डालनी है इसमें शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को भी दोस्तों आप चाकू से काट सकते हैं छोटे छोटे पीसीज में, या फिर इसको भी ग्राइंड करके डाल लें। तो इस तरह से मेरी शिमला मिर्च भी ग्राइंड हो चुकी है। सारी चीज़ों को हम डाल लेते हैं एक परात में। आप यहाँ पर नींबू डाल सकते हैं दो से तीन, या फिर एक नींबू भी डाल सकते हैं, निचोड़ कर डालें इसमें। और इसको दोस्तों सूखना रख देना है आपने दो दिन। दो दिन में ये अच्छे से सूख जाएगा। जैसे ज़्यादा धूप हो तो दो दिन में ये अच्छे से सूख जाएगा, और अगर सर्दी में बना रहे हैं इसे तो पाँच से छः दिन लग सकते हैं आपके सूखने में से। तो सूखने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए सूखने के बाद ये कुछ इस तरह से हो गया है, बिल्कुल हाथ से क्रश करने से क्रश हो रहा है। अब इसको तो रख देते हैं साइड और लेते हैं और मसाले जो इस मसाले को टेस्टी बनाएगा। यहाँ पर लेते हैं पाँच से छः लाल मिर्ची साबुत वाली, और लेंगे एक टेबल स्पून धनिया साबुत वाला लें आप, या फिर पाउडर भी ले सकते हैं। एक चम्मच लेंगे जीरा, चार लेंगे यहाँ पर हरी इलायची छोटे वाली जो होती है, ना हो आपके पास तो स्किप कर सकते हैं। एक लेंगे बड़ी वाली इलायची और आठ से दस लेंगे लौंग इस तरह से, और दस से पंद्रह ले रहे हैं यहाँ पर काली मिर्च, और एक लेंगे तेज पत्ता। ये सारा सामान आपने लेना है और इसको डाल लेना है एक पैन में। पैन में डालकर दोस्तों आपने सिम गैस करके इसको रोस्ट करना है। यहाँ पर तेज पत्ता आप तोड़ के डाल सकते हैं ताकि जल्दी से ये रोस्ट हो जाए, और जो इलायची वगैरह है वो भी आप तोड़ के डाल सकते हैं। इलायची के हमें बीज भी चाहिए, छिलका नहीं चाहिए। और जो ये छिलका बचा है आप इसे निकाल कर चाय पत्ती के डिब्बे में डाल सकते हैं। जब भी आप चाय बनाएं तो उसमें इन छिलकों को डाल सकते हैं। तो अब ये मेरा रोस्ट हो चुका है। रोस्ट होने के बाद दोस्तों आपने इसको ठंडा होने के लिए रख देना है, क्योंकि ठंडा होने के बाद ही हम इसका पाउडर बनाएंगे। अब दोस्तों लेना है आपने एक मिक्सी जार। मिक्सी जार में दोस्तों आपने धनिए वाला जो सामान था वो डाल लेना है और इसका पाउडर बनाना है। देखिए पाउडर तो हमारा ये बन चुका है। अब इसी में डाल लेते हैं अपने मसाले जो हमने रोस्ट किए थे। मसाले हमने डाल लिए हैं और ऊपर से डाल लेते हैं इसमें दो से तीन चीज़ें जो इसको और ज़्यादा टेस्टी बनाएंगे। एक लेंगे टेबल स्पून काला नमक, इससे आपका जो ये मसाला बनेगा बहुत ही टेस्टी बनेगा, हेल्दी बनेगा। आधा चम्मच लेंगे इसमें सफ़ेद नमक और एक चम्मच लेंगे यहाँ पर आमचूर पाउडर और एक चम्मच ही लेंगे यहाँ पर chaat masala. ये सारी चीज़ें डालकर दोस्तों आपने मिक्सी जार में फिर आपने इसको ग्राइंड करना है। और एक और सीक्रेट चीज़ इसमें डाल लेते हैं, ये है दोस्तों चीनी। चीनी लेनी है आपने एक चम्मच से थोड़ी सी कम, इससे आपका जो ये मसाला बनेगा खट्टा मीठा बनेगा, टेस्टी बनेगा। एक बार बनाकर जरूर देखना। चीनी डालकर दोस्तों आपने इसका पाउडर बनाना है। अब देखिए पाउडर हमारा रेडी है। इस तरीके का पाउडर हमें मिल गया है। आपको इसको छानने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसके छोटे छोटे चंक्स जो मुंह में आते हैं ना जब हम खाते हैं इस मसाले को किसी भी चीज़ में डालकर, तो टेस्ट दुगना हो जाता है। तो इसको निकाल लेते हैं एक कटोरी में, बर्तन में। जब ये ठंडा हो जाए तब आपने इसको स्टोर करना है। स्टोर किस में करना है?
एयर टाइट डिब्बे में करना है। कांच के डिब्बे में कर सके तो बेहतर रहेगा, या फिर सूखे डिब्बे में एयर टाइट डिब्बा कोई भी हो उसमें डालकर आप इसको साल भर के लिए चला सकते हैं। अब आपने इसका यूज़ कैसे करना है, जब भी आप दही खाएं, दही में इस मसाले को डालकर खाएं, बहुत ही टेस्टी लगेगी दही। लस्सी में डालकर ले सकते हैं, फ्रूट में डाल के ले सकते हैं, या फिर किसी जूस में भी डालकर इस मसाले को ले सकते हैं। आपको बहुत मज़ा आने वाला है। तो इस तरीके से हमने घर पर मसाला तैयार कर लिया है, घर की ही चीज़ों से, वो भी सस्ते में। तो कब बना रहे हैं दोस्तों आप इस मसाले को घर पर, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए आपको तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी ऐसी रेसिपीज़ के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद।